हला यूरीवन कैसे हैं आप सभी होप आप सभी अच्छी होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूँ सो फाइनली आप लोगों ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी थी किसर कैमपस प्लेस्मेंट के लिए एक वीडियो जो है बना दीजे इन डीटेल सो यहाँ पर कैमपस प्लेस्मेंट की पूरी जानकरी जो है आज मैं आपको देने वाला हूँ तो देखिए प्रोसेस किस तरीके से काम करती है कैमपस प्लेस्मेंट की देखिए जैसे ही आपका रिजल्ट आता है और आप सीए में बन गए हैं तो रिजल्ट के नीचे ही एक लिंक होगा जिसमें आपको कहा जाएगा कि यू कन अपलोड यूर सीवी ओवर हियर और आपको वहाँ पर एक फॉर्म बरना होता है जिसमें आपके सारी personal details होती है और number of attempts भी आपको वहाँ पर बताने पड़ते हैं और marks and all सारी आपके details वहाँ पर होती है इसी के साथ साथ में आपको CV भी upload करना होता है आपका और CV जो है बहुत अच्छा होना चीए दिखने के अंदर और knowledge भी उसमें काफी सारी होनी चीए मतलब आपके बारे में काफे सारी जो चीज़े हैं discussed होनी चीए आपके achievement and all अगर आप यह CV बनाना और CV हर एक candidate के लिए अलग अलग बनेगा तो copy please किसी और का नहीं कीजिएगा अगर आपको knowledge नहीं है या फिर आप in detail campus placement से related सारी knowledge चाते हैं कौन सी company किस type के interview में question पूछती है क्या packages होते हैं हमें क्या follow करना चीए अगर यह सारी knowledge आप चाते हैं तो वैसे हमारा plan भी चलता है मतलब campus recruitment training program है जिसको आप join कर सकते हैं और इसके लिए आप 89630-95483 पर you can WhatsApp और जो है सारी चीज़े आपको बता दी जाएगी और आप respective group के through online offline जो है यह batches ले सकते हैं इन batches के त्रू जो है काफि सारे students ने recently जो है campus placement को conquer किया और मैं खुद personally touch में रहता हूं इस program में भी और तिल campus placement जो है आपके साथ में मैं और team भी हमारी वो सब कुछ मिल करके रहती है तो देखिए process क्या होगा जैसे ही link है तो आपको वहाँ पर CV भी साथ में upload कर देना होगा और यह details आपको बहुत अच्छे से fill करनी है और एक question पूछा जाता है are you ready to relocate anywhere in India जिसमें आपको yes और no बताना होता है make sure कि आप इसको yes करे yes you are ready to relocate अगर आप इसको no कर देंगे तो हो सकता है आपकी short listings आए ना काफी सारी companies में हो सकता है एक company में भी short listing ना है तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि जब आप form बरे तो इन चीजों का ध्यान रखिए इसके बाद में आती है eligibility short listing and all यह किस तरीके से होता है तो देखिए बेटा eligibility जो है अलग अलग तरीके से होती है कुछ companies जो है वो only CMA पास चाहिए उनको और कुछ भी नहीं चाहिए और वो short listing कर लेते हैं based on your CV और randomly short listing करते हैं कुछ companies को CMA चाहिए plus 60% in graduation चाहिए ध्यान रखिएगा graduation के मांगते है become BBA जो आपने करा है उसके कुछ companies को CMA first attempt चाहिए होता है plus 60% throughout 10th, 12th graduation उसमें चाहिए कुछ companies का ये भी criteria होता है कुछ companies को CMA में rank चाहिए होती है generally PSEO वगरे करते हैं जिनको कम candidates का interview लेना होता है वहाँ पर ऐसा भी कुछ किया जाता है और कुछ companies के कोई criteria ही नहीं होते everyone can come क्योंकि वह open interview जो है वह organize करती है कोई भी आईए जो eligible candidate होगा वह interview दे दीजे लेकिन package जो है वह फिर उस company का but obvious है कि कम होगा जितना hard criteria package उतना ही जादा होता है ये भी ध्यान रखिएगा आप तो ये काफी सारे parameters है इसके अलावा भी अगर आप एवरेज स्टूडेंट रहे तो आराम से आ जाएगी आप maximum four companies के अंदर जो है interview दे सकते हैं let's say के आपका six company में shortlisting आ गया तो भी आपको four companies ही choose करनी पड़ेगी और आप उसी में जो है वह interview दे पाएंगे तो ये criteria के बाद में जो होता है shortlisting आने लगती है shortlisting आ करती है फिर उसके बाद में candidate को देखा भी जाता है अगर हमारे program की बात करूँ तो आपकी किस में shortlisting है फिर उस companies की past trends उनको बताया जाते हैं कि किस टाइप के questions है and all और उसी company में कोई हमारा जो past student है past CMN है वो अगर लगावाया तो उससे भी उनका पूरा का पूरा coordination कराया जाता है तो shortlisting जो आ जाती उसके बाद में company oriented जो है फिर आपको preparation कर लेनी चाहिए आपको company oriented उस company की profile वो company किस टाइप के questions past में पूछती रही है उसी के according जो है आपको preparation करनी पड़ेगी for campus placement तो यहां पर company oriented preparation जो है वो आपको चालू कर देनी होती है shortlisting आने लगती इसके ब जो है वो training भी कराता है जब आप यह form बरेंगे जो मैंने बताया था कि जिसका link result के साथ मिलता है तो उसके बाद में आपकी एक fees ली जाती है I think 4000 अप्रोक्स यह fees होती है जिसमें institute आपको 12 days की training provide कराता है और जिसमें अलग-अलग लोग आकर के sessions लेते हैं और आपको बताते और यह training लेना mandatory होता है तो यह training आपको लेनी पड़ती है then you can appear in campus placement तो यह training लेना जरूरी होता है लेकिन duration काफी कम होने के वज़े से necessary skills develop करने के लिए काफी कम time मिलता है तो इस बात का ध्यान रखिए कि आप at least at least 30 to 40 days का कोई program जो है आपको join करना होता है इसके बाद में दे campus placement के अंदर जो company है वो एक तो government companies आती पीस यो एंड और ऐसी companies एक आपको public companies मिल जाएगी government भी होती है लेकिन public companies है मेरा मिनिंग है थोड़ी बड़ी companies और public में टाटा रिलाइंस नेसले ऐसी companies कुछ private companies भी होती है इनका package थोड़ा सा कम होता है इसके अलावा MNC companies में भी मैं इनको बाठ सकता हूँ और कुछ practicing firms वाली भी company होती है practice वाली तो यह सारे अलग-अलग तो different type of reason से बोल सकते हैं कि different type of areas से company आती है तो इनके interview के question processes सब अलग-अलग होते हैं हर एक company का तो in detail guide आपको तभी दी जा सकती है जब आपकी company पता होगे shortlist किसमें लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्राइटीरिया हो सकते है companies के packages सबसे जादा जो है government companies ही देती है MNC average package देती है लेकिन इन में थोड़ा workload जो है कम होता है corporate culture आप enjoy कर सकते है public companies ऐसा है के package थोड़ा सा ज़्यादा देती है लेकिन इन में corporate culture as per past experience बता दो थोड़ा कम ही मिलता है आपको बहुत ज्यादा मेहनत यहां पर करनी पड़ती processes क्या क्या होती different different companies different different तरीके से जो है अपनी shortlisting और उसके बाद का काम करती है कुछ companies shortlisting की तब करती है जब वो return test ले ले return test के बाद shortlisting करती है अब इस return test में आप लोगों की expectation क्या रहती है हमसे पूछेंगे costing accounting taxation लेकिन नहीं यहां पर पूछा जाता है reasoning आपसे general aptitude की चीज़े पूछी जाती एक तरीके से कह दूतों में general aptitude के साथ साथ फिर अपना जो subject knowledge है वो भी पूछा जाता है 60% के approach जो है हमारे subject knowledge होता है 40% जो है वो अधर चीज़े भी होती है general aptitude best वो भी देने होते हैं तो इन return test में पास होने के बाद आप shortlist होते हैं shortlist होने के बाद में वो company आपका interview ले लीती है कुछ companies ऐसे भी होती है जो पहले test लेगी देन जो test में shortlist होंगे उनका group discussion कराया जाएगा जीडी और जीडी में जो select होंगे फिर उनका interview कराया जाए इस तरीकी की भी process होती है कुछ companies की process होती है test then direct interview जनरली यह PSU companies में ज्यादा देखा जाता है और कुछ companies ऐसा होती है direct only and only interview direct interview पर ही select करेगी वो company बाकी कुछ भी तो these are the many things test हो सकता है जीडी हो सकता है आपका और interview आपका हो सकता है तो यह different चीज़े इन सभी के लिए अपन को prepare रहना पड़ता है और interview में different type of question जो है पूछे जाते हैं इसमें सारे के सारे subjects related question लेकिन कुछ specific topics होते हैं जिनी पर focus किया जाता है interviews में और किस तरीके से interviewer को आपको answer देने होते presentation कैसे होती वो सब कुछ जो है यह आपको mock interviews and all देने के बाद ही clear होता है तो अगर आप ऐसा कोई program चाते हैं तो past records काफी अच्छा रहा है हमारा बहुत अच्छे campus placement हुए तो आप इस program को join कर सकते हैं campus placement वाले को वरना आप जो है खुद भी prepare कर सकते हैं content जो है हर जगे YouTube पर भी available है freely तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं लेकिन exclusively campus placement based training के लिए आप मुझे यहाँ पर WhatsApp करके भी वो join कर सकते हैं वहाँ पर आपको क्या होगा कि CME के ही candidate मिलेंगे और उसी के according आपकी preparation and competition and all होगा तो यह सब कुछ हो जाने के बाद में अब क्या होता है अगर आपने company में interview अच्छा दिया है तो आप company में हो जाते हैं select होने के बाद में आपको generally management trainee या officer trainee की तरह रखा जाता है अनकुछ six months या one years के बाद में जो है आपको on rolls कर दिया जाता है मतलब fixed कर दिया जाता है आपको अब बात करते हैं packages की रहें सबसे ज्यादा packages जो है PSU companies देती है आपकी package में बोलू campus placement में जो actual में देख रहा हूं मैं जूट नहीं बताऊंगा minimum से minimum 4 lakh तक भी जा सकता है 4 lakh 2 19 lakh का जो है यह package अपन को देखने को मलता है till now highest जो है 19 lakh यह ONJC Indian Oil SE companies जो है यह packages भी offer करती है minimum side में 4 lakh तक भी जा सकता है यह package तो this is the package range और average package बात करूँ तो 6 to 8 lakhs के अप्रोक्स जो है आपको all and average companies की तरफ से देखने को मिल जाता है companies काफी सारी आती है campus placement के अंदर तो अगर PSU companies तो आती है जिसमें ONGC हो गया Indian Oil हो गया या और भी काफी सारी PSU companies आती रहती है इसके अलावा public company में ITC company जो है हमेशा आती है वैदानता company जो है वो हमेशा आती है Nestle जो है वो हमेशा आती है तो इनके interview कैसे लिए जाते हैं हम पहले से predict करके ही preparation start कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं guide के लिए आप मुझसे WhatsApp पर बात कर सकते हैं यह number है इस पर call का हो सकता है जवाब ना मिले आपको WhatsApp के तुरू सारे answers मिल जाएंगे तो this is the these are the companies और इसके अलावा बहुत सारी companies होती है मैं वो company बता रहा हूं जो approximately हमेशा fix होती है बाकी change होती रहती है इसी वज़े से hero company last year आई थी last time तो 10 lakh के अप्रोक्स जो packages है वो दे रही है इन companies के भी जो भी ITC के भी अलग-अलग divisions आते हैं एक ITC limited आती है एक ITC lifestyle आती है एक ITC food आती है तो अलग-अलग division आते है ITC के भी तो ITC hotels आती है तो ITC अपने आप में चार companies हो जाती है तो काफी सारी opportunities company के मामले में आपको short listing में मिल जाती है related knowledge अगर यह knowledge भी नहीं है तो don't worry अगर आप CRT प्रोग्राम में आ रहे हैं तो आपको वहां पर यह भी दी जाती है knowledge और अगर आप वहां नहीं आ रहे हैं तो आप इस चीज को prepare कर लीजेगा अच्छे से आप आपके आसपास locally भी कहीं इन चीजों को दो को अच्छे से रख रहेंगे आपके अंदर से skill खोज करके निकालना यह सारा काम CV के अंदर होता है main चीज is our content यह जो content है CMA से related main वह है domain है main यह ज्यादा main चीज है बाकी चीजे है important लेकिन ज्यादा important यह होता है कि आपके article ship से related और domain से related चीजे जो है वह ज्यादा importance रखती है क्योंकि after all वह आपके लिए ज्यादा important होती है रही बात communication skills की तो वह तभी develop होगी जब आप एक group के साथ में सारी preparation करें group के साथ में रहें CMS के साथ में रहें तब यह skills जो है automatically develop होती जाती है और उसको develop कैसे करना है that we know और institute की training में आप जाएंगे तो जो भी आपको जहां भी बोलने का मौका मिले तो आपको जुरूर से उसको grab करना चाहिए और वो भी आपको करना चाहिए तो यह package मिलने के बाद आप हो जाते हैं so this is the detailed process जो मैंने आपको बताई इसके अलावा भी आपका campus placement से related कोई question रह जाता है तो you may ask me के और भी कोई चीज अगर आप जानना चाहते हैं तो आप freely आप जो है comment box में लिख सकते हैं मैं आपको surely answer दूँगा अगर आप इस campus placement से related program क का हिस्सा बनना चाहते हैं इस नंबर पर आप WhatsApp करके उसका हिस्सा भी बन सकते हैं तो अभी के लिए इतना ही thank you very much और भी गाइट के लिए आप comment में लिख सकते हैं मैं surely आपको reply करूँगा thank you very much bye